जै मातती, बहुत से लोगों ने पूछा था मेरे से, कि उनके दुस्मनों ने बहुत परेशान करते हैं, तो मैं आपको एक अमावश्या का उपाय बताने जा रहा हूं, इसे करने के बाद आपके दुस्मन का मुह बंद हो जाएगा हमेशा के लिए, पर दिहां रखना ये करें, सावने वाले पर ये बहुत गहरा असर डालेगा, और एक और चीज, इस उपाय को करने से पहले, मेरा पेटियम नम्मर दे रख था इसमें, उसमें इस माता, माभद्र काली की और चोड़े वाली माता के लिए, दोसर क्यामन से लेके जितनी आपकी मर्जी है, वो निकालनी हो रही, पेटियम नम्मर पे देना हो रहा, तब ये उपाय वर्थ करे रहा, पूरी भत्ती और स्रिद्धा के साथ करें, अगर आप सच्चे होंगे, आपके साथ में वातरी में गलत हुआ हो रहा, किसी दे बुरा किया हो रहा, आपको परेशान करता हो रहा, तो उसके लिए ये उपाय वहुत टार करें, हंडर परसंट काम करें रहा, लेकिन ये तब ही करें जब आप पूरे तरीके से सच्चे हो, अगर आप जूटे हुए और फालतू में किसी को सता रहे हो, तो ध्यान रखना, ये आपका उल्टा ही सर्वनास कर दे रहा, ये तब ही फेल हो जाते हैं सारे, हर तरीका फेल हो जाता है, जब कोई आपको फरेहसान करने की सारी हदय पाल कर देता है, तब ये उपाय करना हो, ये इतना ख़तरनात उपाय है, कि तीसे दिन से ही हसर दिखाना सुरू कर देता है, हम आवस्या के दिन सुरू किया जाता है, तो इसे क करने के लिए हमें चाहिए डेली चाहिए नीवू चाहिए एक सिंदूर चाहिए लॉंड चाहिए ट्रपूर चाहिए और इक दीपत चाहिए तरवे तेल का और अगरवत्ती चाहिए और मातराली से प्राथ ना करें दीपज जलाके अर्रवती जलाके है मातराली आपको आपके बेटे नरेंद्र की आने आपको महादेव की आने और गुडु गुड़क नाद की आने आप हमारा ये काम सिद्ध कीजिए हमारे इस दुस्वान का मुह बंद कीजिए फिर बारवार लोट के कह रहा हूं ये उपाय बहुत ही खतरनाक है सोच समझ के करें गलती नहीं होनी चाहिए ये माता संसान काली का बताया हुआ है बहुत ही खतरनाक है इसमें मैं मंत्र अभी नेश्ट बीडियों बताऊं रहा अभी नहीं बता सकता मंत्र एद्दम से क्योंकि लोरोटर कोई भरोसा नहीं है अरली नेश्ट बीडियों होजी मेरी उसमें बताऊं रहा मैं मंत्र आप सच्चे हो अपनी जड़े पैसा ही हो तभी ये उपाय टाल करो रहा बरना आपके उपर उल्टा एफेट डाले रहा और एक और चीज़ जब तक आप दच्छणा नहीं निटालो रहे इस दरवार के लिए 200 च्यामन से लेके आपकी जितनी भी सुद्दा है सच्चे दिल से करो रहे हम आवस्या से शुरू करना है 11 दिन तर करना है लगातार और लास्ट वाले दिन 11 दिन यानी हवन करना है धूप हवन सामड़ी में धूप हवन सामड़ी धूप में काली तिल काली मिर्च और सराब कड़वा तेल ये चीज़े मिलाके हवन करना है इसका एक्रमाला का तो बिदी सुन लीजी जिये क्या है बिदी ये है कि ये हम आवस्या से सुरू करना है सुबह नहाद होते कि सीवी टाली जी के मंदर में जाए और वहाँ पर ये संकल प्तर हैं कि हम ये उपाय करने जा रहे हमारे दुस्वन का आप मुह बंद कीजिए हमेशा के लिए वो हमें परिसान करना छोड़ दे और फिर जो मैं मंतर बताऊना नेस्ट वीडियो में उस मंतर की ग्यारे माला आपको करनी है दीपर चलाते और ग्यारे माला करने के बाद लास्ट में नीवू काटना है उस अपने सत्रूटा नाम लेते हुए बोलना है हे माठाली मेरे सत्रूटी जोवान को टाट दे बंद टर दे हमेशा के लिए मेरी तरफ से ये मेरे तो भूल जाए मुझे परेशा अंटर ना छोड़ दे और नीवू काटने के बाद उस नीवू के उपर लॉन रखनी है नो लॉन और ध्यान रखना टूटी फूटी नहीं होनी चाहिए पूल वाली होनी चाहिए और ट्रपूर रखके वो जला देनी चाहिए जला देना बाद में और यह सारी जो भी पूजा टी बेश्टे सामद्री है इसे खटे टरते जाना और किसी भी नदी में प्रभायत कर देना ध्यान रखना ये उपए बहुत ख़दरनात है भारी भी पड़ सकता है उल्टा भी पड़ सकता है अगर आप जूटे हुए बेइमान हुए तो किसी को नाजाइस तरीके से परिशान करो रहे तो ये हमारा बताया हुआ उपए समसान टाली ने जो बताया था हमें वो सर्वनास टर दे रहा आपके उपड़ बहुत भारी पड़े रहा आपके उपर ध्यान रखना ये बहुत ख़दरनात है इसमें कोई भी चूट या भूल नहीं होनी चाहिए ध्यान रखना जैमाता दी